सल्मान खान का धमाकेदार शो विग बॉस 16 इन दिनों टीवी पर चायवाय शो में अर्चना गौतम प्रेंग का चाचर चौदरी गौतम विज और अब्दुग रोजिस जैसे कंटेस्टन को लोग देखकर मनरंजर लूट रहे हैं लेकिन इन दिनों शो में गौतम विज और सौंदरिया शर्मा की प्रेंग कहानी कंटेस्टन के साथ साथ बिग बॉस को भी निशाने पर आ चुकी है बीते दिन शो में सौंधरिया शर्मा और गौतम विच की प्रेम कहानी को कटगरे में खड़ा कर दिया गया था जहां किसी ने उनकी प्रेम कहानी को फेक बताया तो वहीं किसी ने उनका साथ दिया इसके बीच बिग बॉस कर रही या खुद सौंदरिया शर्मा भी खुश नजर नहीं आ रही है उनोंने बिग बॉस पर पश पाती कहोने का इल्जाम लगाया है खास बात तो यह है कि एक्टरस इस बात का सपोर्ट अब फैंस भी कर रहे हैं दरसर दीते दिन बिग बॉस सिक्स्टीन में दिखाया गया कि घर में अदालत लगाई गया जिसमें गौतम विर्ज पर इल्जाम लगाया गया कि वे फुटेश पाने के लिए शालिन बनौत के साथ दोस्ती रख रहे हैं इस दोरान जट जहां टीना दर्ता और प्रेंका चाचार चौधरी को बनाया गया तो वहीं वकील निमरित अलुवालिया कौर को बनाया गया इस अदालत में निमरित टीना और शालीन ने गौतम पर कई गंबीर आरोप लगाए वहीं बिग बॉस ने इस राउंड में जीत निमरित को दिलाई जिससे सौंदरिया शर्मा और गौतम विच खुश नहीं दिखे इस खेल के बीच ही सौंदरिया शर्मा बोल पड़ी मुझे कभी कभी लगता है कि बिग बॉस पक्षपाती है उन्होंने जान बूच कर टीना को जज रखा